Hello everyone, welcome to NEET UG in 10, brought to you by Unacademy, जो की इंडिया का largest online learning platform है, यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access 24-7 हमारे जितने भी video lectures हैं, जितने भी study materials हैं उनकी, लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा, Unacademy learning app download करें, Google Play Store पे जाके या iOS App Store पे जाके, and then आपको लेना होगा हमारा NEET UG का पेज subscription, हमारे सारे features अवेल करने के लिए, इसके लिए कई options आपके पास available हैं, 136-1224, since NEET UG का syllabus काफी vast है, काफी time taking होता है, इसलिए एक साल या दो साल का package सबसे ज़्यादा recommended है, and आप देखेंगे कि एक साल के package में, आप सिरिफ 6,000 add करते हो, तो आपको मिलता है 2 साल का package, on top of that, अगर आप मेरा referral code love10 ये use करोगे, तो आपको मिलेगा extra 10% का off, जो भी हमारी base prices है, मेरा नाम लवकिशोर श्रिवास्तवा है, तो आज हम बात करेंगे एक term की, जिसको हम कहते है, photo periodism, तो देखो, इसको दो पार्ट में अगर split करो, तो पहला पार्ट हुआ photo, और दूसरा हुआ period, ठीक है, photo सबको समझ में आ गया, light, period क्या होता है, time period, ठीक है, तो अब इससे नाम से ही समझ में आ रहा है, कि कितने time के लिए, और हम बात plants की कर रहा है, तो plants को, कुछ चीजों के लिए, क्या चीज़े हैं, वो हम अभी देखेंगे, उसमें light का specific time period चाहिए, ठीक है, तो अब photo periodism से ये समझ में आ जाना चाहिए, कि light का time period, ठीक, अच्छा, अभी इस diagram को अभी छोड़ दो, अब देखो, It has been observed that some plants require a periodic exposure to light to induce flowering, ठीक है, क्या मतलब हुआ, कि कुछ plants जो है, उनको कुछ specific time चाहिए, कुछ plants हैं जिनको कम light चाहिए, कुछ हैं जिनको जादा light चाहिए, किसलिए, flower करने के लिए, ठीक है, अब देखो, It has also been seen that such plants are able to measure the duration of exposure to light, कितनी interesting चीज़ है, पहला तो आपने देखा, कि light चाहिए ही चाहिए, लेकिन plant की capability इतनी तगड़ी है, कि वो measure कर सकते हैं, कि किसी को माल लो, for example, 6 गंटा चाहिए, तो वो जान जाएगा कि 6 गंटा हमें light मिली है कि नहीं, उसको 3 गंटा दोगे, कि जैसे देखो, some plants require the exposure of light for a period exceeding a well-defined critical duration, जैसे मैंने बताया, कि 3 अगर है, 3 गंटा minimum है, तो कुछ plants से उनको 6 गंटा चाहिए ही चाहिए, ठीक है, और while others must be exposed to light for a period less than this critical duration, मान लो normal, normal एक average है कि 3 गंटा light चाहिए ही चाहिए, कुछ plants है जिनको 6 गंटे में ही काम चल जाएगा, तो critical period तो आपका 3 हो गया, for example, ठीक है को इस fix number नहीं होता है, यह द्यान आखना बस मैं example बता रहा हूँ, तो 3 गंटा normal average time है, लेकिन कुछ plants है जिनको इससे जादा चाहिए, कुछ है जो कम भी काम चल जाता है, ठीक है, अच्छा, अब बात आ गई कि जो जादा वाले हैं, जिनको जादा light चाहिए, उनको हम क्या कहेंगे, long day, day मतलब दिन, दिन का मतलब light, जिनको जादा light चाहिए, वो हो गए long day plants, और जिनको कम चाहिए, वो हो गए short day plants, ठीक, तो देखो, अब यहाँ पे तुमको long day, short day, और day neutral, day neutral का क्या मतलब है, अभी बताता हूँ, ठीक, तो पहला दो पार्ट देख लो, long day में क्या हो गया, कि जादा इसको वो चाहिए, light चाहिए, ठीक, short day में क्या हो गया, इसको यह देखो, below, critical period से below में यह flower कर जा रहा है, यह below में flower नहीं कर रहा, जब तक इसको जादा ना दिया जाए, इस critical level से, ठीक है, चलो, अब यह critical duration जो होती है, पहली बात है, हर plants की अलगल होगी, इसमें many plants, however, एक plant की fix तो हो ही नहीं सकती है, अलग-अलग plants है, उनकी अलग-अलग होगी है, cycle जो होती है, उनको जितनी light चाहिए, तो देखो, there are many plants, however, where there is no such correlation between exposure to light and induction of flowering, ठीक है, वो हो गए, day neutral plants, उनको कम दो, जादा दो, जादा कोई फरक, उनको ऐसा कोई rule नहीं है, कि हमको 10 गंटाच light चाहिए ही चाहिए, ठीक है, तो उनको हम बोलेंगे day neutral plants, ठीक, तो तीन तरीके के plants हमको दिख गए है, long day, जिनको जादा light चाहिए, short day, जिनको critical से कम चाहिए, day neutral, जिन पर कोई खास फरक नहीं पड़ेगा, अच्छा, अब बात देख लो, की important चीज है, known that only the duration of light period, but the duration of dark period is also of equal importance, ऐसा नहीं कि सिर्फ light ही light है, क्योंकि अब तुम पूरा दिन देखोगे, अगर 24 गंटा है, 24 hours है, इसमें मालो 18 गंटा, या 16 गंटा, 16 गंटा अगर day है, तो 8 गंटा, night भी तो है, ठीक है, यानि कि dark होगा, तो देखो तुम सिर्फ light तो important है ही, लेकिन उसक नहीं important होता है, ठीक है, तो इसलिए हम क्या कहेंगे, it can be said that the flowering in certain plants depends not only on a combination of light and dark exposures, but also their relative durations, ठीक है, अभी तुम को बताया, कि इतना minimum time तो चाहिए, ही चाहिए, ऐसा नहीं कि तुमने उसको बस कसम खाने के लिए दिन दिखा दिया, बाहर ले गए, पांच मिट वापस पांदर लिया, कि दूब दिखाईत होती, उससे क्या वो flowering करने लगेगा, नहीं, उसको उस plant का कुछ specific duration होगा, जितना उसको चाहिए ही चाहिए flower करने के लिए, अगर वो short day plant है, तो उसको कम चाहिए, long day plant है तो ज्यादा चाहिए, ठीक है, अच्छा, अब इसी response को, इसी response को, मैंने आपको पहले ही definition बताईती, इसको बोलते है, photo periodism, ठीक, इसमें कुछ सोचने अली बात ही नहीं है, अच्छा, एक और चीज़ आप धियान रख लो, it is also interesting to note that while shoots apices, shoot apex, ठीक है, shoot apex मतलब आपको कई बार मैं बता चुका हूँ, modify themselves into flowering apex, prior to flowering, ठीक है, then by themselves cannot perceive photo periods, एक बार, एक बार ये change हो गए, flowering apex में, तो आपको समझ में आ गया, कि जब तक वो shoot apex में है, तब तक तो वो ले रहा है, लेकिन एक बार उसमें decide कर लिया कि हम अब flowering करेंगे, तो उसके बाद वो photo period वाली capability तो खतम, flowering तो हो ही रही है, ठीक है, तो उसकी sensitivity खतम हो जाती है, किसकी light की sensitivity यहाँ पर, ठीक है, तो द्यान रखना, अच्छा, site के ह हम बात कर रहे हैं, तो कौन-कौन सी site होती है, जो यह perceive करती है, perceptions, light-dark वाली जो बाते कर रहे हैं, leaves हो गई, ठीक, और क्या देखा गया, it has been hypothesized, that there is a hormonal substance, जिसको that is responsible for flowering, यह एक topic of debate है, अभी भी, लेकिन आप देखेंगे, तो कुछ लोग इसको बोलते हैं, florigen, florigen एक hormone है, जो flowering में help करता है, this hormonal substance migrates from leaves to shoot apex, क्यों, क्योंकि leaves में बन रहा है, आपने देखा photo period, और shoot apex की तरह बढ़ जाएगा, क्योंकि वहीं पे तो flowering होनी है, ठीक है, when the plants are exposed to necessary inductive photo period, अगर उसको उतनी light नहीं मिलेगी, तो यह वहां नहीं जाएगा, flowering नहीं होगी, यह भी एक theory है, कई theories हैं इसके पीछे, आपको अभी उसकी details में जानने के जुरत नहीं, एक theory उनमें से एक है, कि light चाहिए proper, कि यहां पे इसको कहाँ, leaf से बनके, जो shoot apex है, वहां पे जाए और flowering करे, उसके लिए इसको proper light duration चाहिए, उससे कम होगी, तो काम नहीं बनेगा, photo periodism, आपको अब समझ में आ गया हो, बस इसमें क्या याद रखना है, long day, short day और day, neutral, यह सब याद रखना कि क्या होते हैं, critical से उपर किसको है, critical से कम किसको है, तो topic में कुछ है ही नहीं, तो I hope वीडियो पसंद आया हो, like करो, subscribe करो, comment करो, and love 10, इस code को use करते हुए, and academy से यह मेरा telegram link है, यहाँ पर मैं अपनी classes का update देता रहता हूँ, चाहे वो YouTube की हो, चाहे वो unacademy पे free या plus classes हो, तो चलिए, thank you सुनने के लिए, and मिलते हैं, next lecture में,